हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आपने थंबनेल बिल्कुल सही देखा कि datesheet aa gyi है, अब क्या करें। तो अब इस सिचुएशन में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि datesheet का वेट कर रहे थे, रिजल्ट का वेट कर रहे थे या किसी भी कारण से नहीं पढ़ रहे थे। पहले मैं एक बार datesheet बता दूं, सेमेस्टर 5 के लिए है। पहले मैं एक बार datesheet बता दूं आपको। तो देयर इज datesheet. मैं अगर बात करूं कि ये सेमेस्टर 5 रेगुलर का है और जो अनदर मैं डिस्कस करूंगा वो sol का है। दो अलग-अलग datesheet होती है दोनों की। हाँ, प्रोग्राम वाले बच्चों का भी मैं बात करूंगा, प्रोग्राम वालों का सेम रहता है। तो पहला पेपर सबसे पहले रेगुलर वाले बच्चों, आपको पहला पेपर जो दिया गया दैट इज इनकम टैक्स। यानी होता है ना, पहला फर्स्ट बॉल ही जो मारा वो बाउंसर मारा, इनकम टैक्स के बच्चे का पहले पेपर में मोराल खत्म खत्म। यार पेपर कैसा गया नहीं गया क्या करें। और 13 तारीख से स्टार्ट है, सभी पेपर लगभग 13 या 14 से ही स्टार्ट है। तो अगर मैं 13 तारीख ही एग्जैक्ट डेट लूं, क्योंकि अगर मैं मानूं सितंबर गया, अक्टूबर और नवंबर, ठीक है, 30 दिन और 31 दिन और 30 दिन होता है, तो मैं 60 और नाउ दिसंबर में मैं 10 दिन मान लेता हूं, टोटल 70 डेज, 60 दिन के आसपास बनते हैं। और इनकम टैक्स का एक चैप्टर सैलरी उसमें 60 दिन लग जाता है एक चैप्टर में, और इनकम टैक्स में ऐसे 23 चैप्टर हैं, 22-23 चैप्टर बनते हैं टोटल। इसके बाद आपका बिजनेस इकोनॉमिक्स। बहुत सारे बच्चे गलती कर रहे हैं कि इस सब्जेक्ट को बहुत लाइट लेके चल रहे हैं, 19 को है। मैनेजमेंट अकाउंट 24 तारीख को, हाँ ये बात मैं बोल सकता हूँ गैप है पेपर में। और 1 जनवरी को आपका जो भी डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव है वो सब्जेक्ट होगा, हर बच्चों ने अपना अलग चूज किया होगा उसके अकॉर्डिंग। sol वाले बच्चों का 14 तारीख से स्टार्ट है। पहला जीई दे दिया उन्होंने, दूसरा दे दिया इनकम टैक्स। अब कुछ बच्चों के मन में ख्याल आ रहा होगा सर ये टेंटेटिव है, भाई आप इतने टाइम से पेपर दे रहे हो तो टेंटेटिव के एक दो दिन आगे पीछे कुछ डेट्स होती है, बाकी वही datesheet आ जाती है, तो मुझे अब ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। बिजनेस इकोनॉमिक्स अगेन पहला पेपर इसके अंदर देखा जाए हैवी दे दिया। बिजनेस इकोनॉमिक्स 28 को है, 4 जनवरी को मैनेजमेंट है और 5 को ये है। ये तो है हमारा datesheet, आप सभी को मिल गया होगा, काफी पहले आ गया था, फ्राइडे I guess आ गया था। और ऐसे ही अगर देखा जाए तो ये हमारा है datesheet किसका सर, ये datesheet है आपका प्रोग्राम वाले बच्चों का।
प्रोग्राम वाले बच्चों का। पहला पेपर फिर से इनकम टैक्स, यानी du वालों ने कुछ इस बार सोचा हुआ जरूर है, आपके लिए बढ़िया सोच रखा है, इस बार पांचवें सेमेस्टर में सारी कसर निकाल लेंगे। दूसरा पेपर आपका बिजनेस इकोनॉमिक्स, तीसरा पेपर मैनेजमेंट अकाउंट, डेट है 26 और ये एक तारीख, और ये कुछ सब्जेक्ट के डेट्स यहाँ नहीं है, सात सब्जेक्ट होते हैं, तो वो आपको मैं एक अलग से पीडीएफ अलग अलग मुझे देख के मैं अपलोड कर दूंगा टेलीग्राम पे। और मैं WhatsApp चैनल का भी लिंक दे देता हूं, क्योंकि टेलीग्राम के अंदर बड़ी सारी पता नहीं बोल रहे हैं दिक्कत है, बैन हो गया, तो बच्चे WhatsApp चैनल का लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और टेलीग्राम पे भी मैं पिंग कर दूंगा, आप वहां से WhatsApp को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे मैं रेगुलर अपडेट देता रहूंगा। ये है। तो सर अब हम क्या करें, what to do? Datesheet आ गई है और datesheet बुरी नहीं है, अच्छी datesheet है, छुट्टी भी है, एग्जाम के बीच बीच में छुट्टी भी दी है इन्होंने। अब हमारे पास there is student की बात करें, स्टूडेंट की बात करें तो थ्री टाइप के स्टूडेंट हैं यहाँ पे। एक वो स्टूडेंट है जो स्टार्टिंग से पढ़ रहे थे, स्टार्टिंग से जो स्टूडेंट स्टार्टिंग से पढ़ रहे थे वो स्टूडेंट यूट्यूब पे कंटिन्यू पढ़ सकते हैं, बने रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और जो बच्चे स्टार्टिंग से हमारे पेड कोर्सेज में था वो तो उनमें बने ही रहेंगे, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। एक तो इस तरीके के बच्चे हैं जो हमारे पास जुड़े हुए हैं। एक वो स्टूडेंट है जो कि पढ़ना 10-12 दिन पहले स्टार्ट किया है, मतलब स्टार्टिंग से नहीं पढ़ा, मिड में स्टार्ट किया, तो वो बच्चे जो यूट्यूब पे हैं और या फिर पेड की हम बात ही नहीं करते, यूट्यूब पे हैं पढ़ रहे हैं। एक स्टूडेंट वो होंगे जो शायद अब पढ़ना स्टार्ट कर दें या फिर मेरे बताने के बाद भी 10 दिन बाद उनका माहौल बने पढ़ने का, यानी जो लास्ट वाले हैं। इस बार ध्यान रखना कि du ना लास्ट में जो पढ़ते हैं ना उन बच्चों को मजा चखाने वाला है, उनको लास्ट वाले को लास्ट में ही du की डिग्री मिलेगी, ध्यान रखना। अब सर हम कैसे, और कुछ बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ने का मतलब पेड में पढ़ रहे हैं, कहीं भी पढ़ रहे हो वो, तो नाउ जो स्टार्टिंग से पढ़ रही है उनको बिल्कुल भी datesheet देख के पैनिक नहीं होना, कोई दिक्कत नहीं है, यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं आप, पढ़ते रहिए, वहां से सारी चीजें मैनेज होगा। आ, मेरे चैनल पे, खुद के चैनल पे, मैं दूसरे चैनल की क्या बात करूं, मैं खुद के चैनल पे बोलूं, अगर मैं इनकम टैक्स की बोलूं, पिछले साल की वीडियो मिलेगी, उससे पिछले की भी मिलेगी, उससे पिछले की भी मिलेगी, उससे पिछले की भी मिलेगी। तो जो बच्चे स्टार्टिंग से ज्वाइन है वो तो जैसे जैसे वीडियो डल रहा है उसके हिसाब से पढ़ रहे थे लेटेस्ट से। और इनकम टैक्स में ना टीचर के अलावा अगर आपने किसी की सुनी ना चाहे गूगल की सुनी, चाहे चैट जीपीटी की सुनी, चाहे यूट्यूब की सुनी, मतलब कि जो लेटेस्ट आपके du के अकॉर्डिंग नहीं चल रहा तो समझ लो आपका बंटाधार हो जाएगा, क्योंकि छोटी छोटी चीजें बदल गई हैं उनके अंदर। जो बच्चे यूट्यूब से मिड में स्टार्ट कर रहे थे तो मैं कहूँगा उन स्टूडेंट को बोलना चाहूँगा आप अलर्ट रहिए। मैं यूट्यूब आपको रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं करता बच्चों को, क्योंकि काफ़ी सारा सिलेबस मेस्डअप हो चुका है, दिक्कत होगा। मैनेजमेंट अकाउंट भी इसी तरीके से हो गया तो आप नहीं कॉप अप कर पाएंगे। मैं तो आपको बताना है, बाकी आप पढ़ लीजिए अपनी इच्छा से। मुझे पता है कि आप नहीं मानेंगे, आप बोलेंगे मैं तो पढ़ ही लूंगा, वो आपका चॉइस है, मैं उसके लिए कुछ नहीं कह सकता। तो सर यूट्यूब से ना पढ़े तो कैसे पढ़ें? आप नियर बाय जाइए। और वैसे मैं एक बात बता दूं, नियर बाय कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट दो महीने में आपका सिलेबस नहीं करा के दे सकता, और दो महीने में आपसे फीस पूरी ले लेंगे, क्योंकि भैया आप लेट जाओ चाहे पहले जाओ, लेकिन वो मजा नहीं आएगा, इस बात का ध्यान रखना। वहां पे बहुत बुरे आप दोनों तरफ से जाओगे यार, इधर से भी गए और उधर से भी गए। दूसरा, पेड कोर्सेस। अब पेड कोर्सेस वीडियो क्लासेस हमारी है, उसके अंदर हमने बहुत सारे फीचर्स, वो मैं अब के हिसाब से लेके चलूंगा। फास्ट ट्रैक बैच में लेके आ रहा हूं और अब के हिसाब से मैं इसको रन करने वाला हूं, और दो महीने के अंदर मैं अकॉर्डिंगली सिलेबस और बहुत हाईली एक्टिवेट होके मैं काम करने वाला हूं इसमें। पेड कोर्सेस, इसके अंदर न्यू बैच है, that is fast track batch, जो सिर्फ इनके लिए। और लास्ट वाले जो बच्चे हैं, मैं बोलता हूं आप जाग जाइए, नहीं तो एक पेपर भी आपका खराब हुआ तो डेफिनेटली मेरी बात मानिएगा, आपका पूरा साल खराब हो जाएगा, और बैकलॉग वगैरह है तो उसमें दिक्कत आएगी। du वालों का आप ये मत समझिएगा पिछला रिजल्ट ऐसा है तो आगे भी कंटिन्यू रहेगा। जब भी आपको एक पेपर में उन्होंने कहीं भी किसी भी रीजन से रोक लिया, गए फिर आप। फिर आप अगर पेपर खराब गया तो आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस भी नहीं होगा कि रीचेकिंग करके पेपर मंगवा ले, आरटीआई से पेपर मंगवा ले और चेक कर ले गलती कहाँ है, नहीं कर पाओगे आप। इस बात का ध्यान रखना है आपको। हाँ, अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट तो आपको कॉन्फिडेंस है, मैं बताऊंगा आरटीआई लगाई के पेपर मंगवाओ या फिर रीचेकिंग करवाओ, कैसे नहीं वो रिजल्ट को करेक्ट करेंगे। लेकिन पेपर खराब हुआ तो, तो फिर कोई भी नहीं कर सकता। इन बच्चों को यूट्यूब पे सिर्फ और सिर्फ थोड़ी बहुत जानकारी इकट्ठा करना है, बाकी गो विद पेड कोर्स, आपके लिए तो कुछ ऑप्शन है ही नहीं, और जल्दी जल्दी से आप उसको कर सकते हैं। तो मैंने तो आपको सलाह दिया, पेड कोर्स का मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मेरे से पढ़िए, पेड कोर्स का मतलब ऐसा भी नहीं है कि कोई ऑनलाइन पढ़िए। पेड कोर्स जहां भी आपको सबसे अच्छा लगता है वहां पे आप जाके पढ़ सकते हैं, ऐसा कोई मतलब कि नहीं फोर्सफुली मैं बोल रहा हूं। मुझे आपको गाइड करना था कि कुछ बच्चे अभी भी सोचते हैं ना कि इस टाइम पे नाउ मैंने अभी स्टार्ट कर दिया यूट्यूब से, मैं कवर अप कर लूंगा पीछे से, तो मैं क्लियरली बता दूं यूट्यूब पे बहुत वीडियो मेस्डअप है, और आपको गूगल पे कभी भी नहीं मिलने वाली है चीजें, गूगल पे इधर उधर होंगी सारी चीजें। इसके बाद इनकम टैक्स है, इसके अंदर आपके मेन सब्जेक्ट देखो, जो कोर सब्जेक्ट बताऊं, IT है जो कि आगे काम भी आएगा भाई, इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। मैनेजमेंट अकाउंट है, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। बिजनेस इकोनॉमिक्स है, ये भी इंटरेस्टिंग है भैया। बिजनेस इकोनॉमिक्स को ना बहुत बच्चे हल्के में लेते हैं, कई बार अपने सीनियर से पूछ के देखना, मतलब ज्यादा सीनियर, अभी du का हाल फिलहाल में अब तो बहुत सारे सिलेबस फिर करेक्ट होंगे, अपने मोस्ट प्रोबेबली सीनियर से पूछ के देखना, बोलते हैं भैया ई को हम पास ही नहीं करते du वाले, क्योंकि हम क्या करते हैं थ्योरी सब्जेक्ट में मेनली एक ही जैसे सब लिख के आ जाते हैं। तो मैं कहना चाहूंगा पढ़ने का तरीका क्या होगा सर, आप मेरे से भी पढ़ें चाहे कहीं भी पढ़ें, मैं हमेशा कहूंगा पैसे खर्चिए, आप बुक लीजिए। टेन ईयर भी मार्केट में आ चुका है और मैंने इनकम टैक्स का टेन ईयर भी करेक्ट करके डाल दिया है। इनकम टैक्स का टेन ईयर भी अगर आपको अपने नियर बाय शॉप से लेना चाहते हैं, नियर बाय शॉप से ले लीजिए, अदरवाइज फिर आप ऐसा कर सकते हैं, नियर बाय शॉप से नहीं ले सकते हैं तो ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन का आपको नंबर यहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ, that is number है उनका, नंबर है, मैं नंबर दे देता हूँ आपको, ये लीजिए नंबर ले लीजिए। जो वहाँ पे मेन डिस्पैच डिपार्टमेंट में है, सारा देखते हैं, हेड है उस डिपार्टमेंट में, उनका नंबर दे देता हूँ आपको। Within a one day ten years मिल जाएंगे, सारे टेन ईयर आ चुके हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। तो बुक्स और टेन ईयर मैं हर बार बोलता हूं, और कई बच्चे का मन में अभी सवाल होगा सर अगर हम सिर्फ इतने कम टाइम बचे हैं सिर्फ टेन ईयर से पढ़ लें तो क्या चलेगा, या बुक ले लें टेन ईयर। अब देखो दोनों की अलग अलग अपने इंपॉर्टेंस है, दोनों की अलग अलग अपने महत्व है। बुक्स के अंदर आपको पहले क्वेश्चन कौन सा करना चाहिए, मतलब स्टार्टिंग से एंडिंग के कॉन्सेप्ट होते हैं। टेन ईयर में बिल्कुल एंडिंग वाला ही कॉन्सेप्ट होता है, तो दोनों चीजें अलग है। सिर्फ बुक से भी पढ़ लोगे तो आप पास्ट ईयर एग्जामिनेशन नहीं देखोगे तो दिक्कत होगी। टेन ईयर से डायरेक्ट कोई पढ़ ही नहीं सकता, थियोरेटिकल सब्जेक्ट कर लेता है हालांकि, प्रैक्टिकल तो not possible. मैंने सीधा सीधा क्लियर क्लियर इसके अंदर दो राय कोई बच्चे मन में ना रखे कि मैं बुक से कर लूंगा एंड में टेन ईयर से कर लूंगा, तो नहीं रखे। हाँ जी, तो मैंने आपको क्लियरली आफ्टर क्या करना है, आपके पास साठ सत्तर दिन जो भी है क्या करना है मैंने क्लियरली बता दिया। जो बच्चे स्टार्टिंग से यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं don't worry about it, मैं आपके साथ रहूंगा। अगर कोई दिक्कत भी होती है तो मैं हमेशा बताऊंगा। जो बच्चे मिड में हाल फिलहाल में पाँच छह दिन में पढ़ना स्टार्ट किए, दस दिन में पढ़ना स्टार्ट किया या रेगुलरिटी में नहीं पढ़ रहे, तो मैं बोलूंगा भैया आप इस यूट्यूब चैनल के भरोसे पास अच्छे नंबर नहीं ला पाएंगे। इसका ये रीजन नहीं है कि मैं वीडियो नहीं डालूंगा, मैं वीडियो डालूंगा, लेकिन आप वहां पे कॉप अप नहीं कर पाओगे, आपको सारी चीजें नहीं मिलेगी। आप मेरे से बात तो करते नहीं कि सर मैं ये देख लूं ये देख लूं, तो नहीं तो मैं बता देता, तो आप नहीं कर पाओगे। और जो लास्ट वाले हैं उनके लिए भी यूट्यूब नहीं है भैया, पेड कोर्सेज में आप कर सकते हैं। जो बच्चा कहीं भी करे, और मेरे पास जो बच्चा पेड कोर्सेज करना चाहता है, मैंने बता दिया कि फास्ट ट्रैक बैच आ गया है आप सभी के लिए। और फास्ट ट्रैक बैच के अंदर क्या है, आपको ये कोर्स आपको मिलेगा फोर फोर नाइन, चार सौ पचास रुपए का एक कोर्स होगा। इसके अंदर फैसिलिटी आपको मिल जाएगी लाइव क्लास, और डाउट इस बार कमाल का सॉल्विंग है, डाउट की तो टेंशन ही नहीं होने वाली आपको। इसके बाद लाइव क्लास हो गया, ये हो गया, आपको पीडीएफ नोट्स मिल गया, क्लास के अंदर गाइडेंस मिलेंगे। आप पांचवें सेमेस्टर से आगे छठे सेमेस्टर के बाद क्या करो, करियर के अंदर क्या चूज करो, सारी ईच एंड एवरीथिंग रहेगा। इसके साथ साथ आपके टेस्ट भी रहेंगे। अगर आप ईमानदारी से मेरे साथ चलते हैं तो आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, लापरवाही करेंगे तो आपको फेल होने से कोई नहीं बचा सकता। बस मैंने तो भैया आपको गाइड करना था, तो मैंने इसीलिए बोला after date sheet what I do. तो जल्दी जल्दी करिए, जिसको भी अगर पेड कोर्स में आना है बुक कर लीजिए, यूट्यूब से अपनी जिंदगी बर्बाद करनी है कर लीजिए, बुक के बिना लास्ट टाइम पे जाना है चले जाइए, दो तीन साल आपको bcom में कोई फर्क नहीं पड़ता, कर लीजिए, सारी मर्जी आपकी, मेरी मर्जी कुछ भी नहीं है। मेरी मर्जी पूछो तो मैं बोलूंगा भैया शुरू से पढ़ ले तो मैनेज हो जाएगा। अभी अगर आप जागे हो तो प्लीज ज्वाइन कर लो, ज्यादा बुक्स भी खरीदो और टेन ईयर भी खरीदो, थोड़े से पैसे खर्च लोगे तो फिर आपको बेनिफिट उसका डेफिनेटली मिलेगा। बुक लेनी चाहिए आपको, ठीक है ना। नहीं तो एक ना आप लोगों ने एक ट्रेंड सेट कर दिया है कि अब देखते हो आप नीट वाले बच्चों को, साइंस वाले बच्चों को, मुझे जेलस सी होती है, वो बच्चे कितने मतलब एग्रेसिव रहते हैं अपने पढ़ाई को लेके, और आप इतने एक तरीके से ना मतलब पढ़ना ही नहीं चाह रहे हो। तो आपने अपनी मटिया पलीत तो खुद ही कर रखी है बिल्कुल, कि भैया हम ऐसे हैं, bcom कर रखा है, bcom करने के बाद भी कुछ नहीं आ रहा आपको, कुछ सब्जेक्ट्स का नहीं पता। अभी भी डेफिनेटली मैं पूछूंगा ना, जो बच्चे देख रहे होंगे मन में सातों सब्जेक्ट गिन के बता देना कितने हैं, तो देखना कुछ बच्चे तो ऐसे भी होंगे जिनको पता ही नहीं होगा कि मेरे पास क्या क्या सब्जेक्ट है। तो ऐसे बर्बाद मत करो, आप आने वाले जनरेशन को भी खराब कर रहे हो और एक पूरे कम्युनिटी को एक बदनाम करने की कोशिश मत करो। आप लेके चलना पड़ेगा आपको, बाद में जब याद आएगी तो आप ठीक नहीं कर पाओगे, आज ही ठीक कर सकते हो। अच्छे से पढ़ो तभी आपकी अच्छी जॉब आगे लगेगी। आगे एमबीए करना है आपको, आईएएस ऑफिसर बनना है आपको, आपको सीए करना है, आपको सीएफए करना है, बड़े सारे कोर्सेज है जो आपने फ्यूचर में प्लान कर रखा होगा, तभी कर पाओगे जब आप bcom अच्छे से पढ़ लेते हो। Thank you so much. Hopefully मेरी वीडियो ज्यादा लंबी हो गई है, मेरा बस समझाना काम था, बाकी आपकी इच्छा है। जिसको कोर्स लेना है डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मैं डाल रहा हूं, ले सकता है। Whats APP का भी लिंक सारे डाल रहा हूं। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर और नेक्स्ट वीडियो में।